वेल्कम टू आवर सत्वा बाबा बीसे एकोलेज योटिप चेनल हीएल वी आर गईंग टो लान अबाउट एरे इंग सी लेंगवेज हावे एरे कोने केवाई तो के एरे इस ग्रूप ओफ रिलेटेड डेटा एटम्स धेट शेर कोमन ने मिन्स के तमें सी लेंगवेज मां अगाव जोई गया के वेरियेबल डिकलेर करवा होई तो मारे एनी डेटा टेप लेवी पड़े औने जेटला वेरियेबल लो उच्छो एटली वार एने डिकलेर करवा पड़े पन जो एक ना एक वेरियेबल होई मिन्सके variable नी same datatyp रागपी होई तो मारे अलग लग डिकलेर करवाना होई तो मारे array लेवो पड़े मिन्सके array माँ variable अलग-लग होई चे पर तेने एक common name common name मिन्सके एक ज suck same name आपामा आवे चे औने एन्सके एक group बनावामा आवे चे individual elements of an array are not as elements आबेबANS मिन्सके एरे छे, पेली डेफिनेशन आपी के एरे छे, एमा डेटा आइटम मिन्सके डेटा नो ग्रूप होए छे, अने दरेक डेटा ने कॉमन नेम आपवामा आवे छे, मिन्सके बधाच डेटा छे एने सेम नेम आपवामा आवे छे. Second definition जोईए तो individual elements of array are known as elements of array मिन्स के जुदा जुदा array ना element छे तेने array ना element कहवाई छे The number specified within the square bracket during the declaration of variable is known as array size मिन्स के array मा जे square bracket मा जे value आपेली छे declaration ना समये तेने array नी size कहवाई छे अहीं में array a नाम नो बनावेलो छे मिन्स के array नो नाम a छे औने तेनी data type integer छे मिन्स के मारा बथाज array नी size integer data type हाशे अने array छे a नी size 20 छे मिन्स के माने अहीं 20 element मर से The number given to each element is known as index or subscribe मिन्स के दरेक element छे नेक नंबर आप्पामा आवे छे For example अहीं 0 लखेलू छे 1, 2 ए बधाज छे ए एरे ना index छे index नू विजुनाम subscribe पन छे अवे array छे एमा main याद राखवानू छे ए के array छे ए हमेश या array नी index 0 थी start थाई छे अन्ने index छे ए क्या सुधी जशे तो के जेटली size छे ए माइनस एना थी माइनस वन करी देयानों मिन्स के एरेनी index छे ए 0 थी 19 सुधी जशे होवे तमने एव उठाई छे एरेनी size 20 छे पन एनी index छे ए 19 सुधी के याँ जशे तो के 1 थी 29 एटले के 29 एलिमेंट मने मड़ी गया अन्ने 0 पन आपेलो चे मिन्स के 0 थी start थाई छे एतला माटे मने एरेना index छे ए 19 सुधी मर्शे होवे अही आपने सी लेंगवेज मा 1D एरे 2D एरे एनने multi-dimensional एरे छोवानो छे एमा फर्स्ट छे one dimensional एरे one dimensional एरेने single सब्स्रिप्टेड एरे पन केहवाई छे एन एरे with only one सब्स्रिप्ट is known as one dimensional एरे मिन्स के आही a of 0, a of 1 छे एक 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 सब्स्रिप्ट आपे लिए छे एटला माटे एनने 1D एरे केहवाई छे 1D एरे स्टोर तर लिस्ट ओफ वेल्यू फोर एक्जांपल हीर वी हाव दो एरे साइज तल साइज ओफ 5 that means it can store maximum 5 integer elements that means we can store 5 different integer values inside it मिन्स के मारी एरे नी size 5 छे तो हूँ जुदा जुदा मने 5 element मलशे जा सब्स्रिप्ट ओफ एरे इस start with 0 and up to 4 अभव्य आपके जोईऊ के array छे index मेशा 0 थी start थाय छे अन्ने क्या सुदी जोशे तो के size minus 1 मिन्स के मारी size 5 छे array तो अहिं मने index 4 सुदी मलशे When you declare the array, your computer assign continuous memory allocation to it मिन्स के तमें जारे array ने declare करो छो अहिं में array ने declare करेलो चे इंटीजरे लेके पेला डेटेटाइप आउशे अपचे एरेनो नाम आउश आने square bracket मा तेनी size आउशे तो अहीं मारी जारे हुँ एरेने declare करूछू त्यारेज मने एनी memory छे ए मरी जे तमने अहीं figure मा ड्रोग करे ले छे मिन्स के a of 0, 1, 2, 3, 4 एरी ते computer मा एने size मरी छे आने बद्धानू common name छे ए आपेलू छे You can access each array element by using it subscript मिन्स के तमारे कोई पोई variable छे, specific variable छे, array छे, ए लेवो छे तो तम्में एने subscribe थी मेरी शको, subscribe अथवा तो एने index पन करी शको For example, मारे पेलो एलिमेंट छोई ये छे, तो पेलो एलिमेंट छे, a start a of 0 थी थाई छे तो हुँ a of 0, एज रिते second element छे, a of 1 छे, एज रिते मारे प्रिंट गरा हुँ छे तो a of 0 अने a of 1 थी हुँ गरा हुँ शको, एरी ते जो मारे चोथो वेरेवा आथवा तो लास्ट एलिमेंट छोई ये छे लास्ट एलिमेंट एटला है के आही का यो थोशे तोके 4, तो हुँ आईया a of 4 पन लखे शके शावे, एरे छे, एनी डेटा टाइप छे, एंटी चर छे, एटला माटे में आई पसंटेज, डी लिधेलू छे याद राखवानू के झारे तम्हें यूसर पासे थी वेल्यू लेता होई, त्यारे तमारे एड्रेस ओपरेटर नो यूस करवो पर्शे, पन झारे तम्हें प्रिंट करता है शो, त्यारे तमारे एड्रेस ओपरेटर नो यूस करवो पर्शे, नै, you can read print the five elements by using one scanf printf statement as under which look प्रिंट एफ पन मारे फाइव टाइम लखू पडशे, पन एना बड़ले छो हूँ लूप लखी लईश, लूप मा एरे मुखी देश तो मारा माटे इजी पडशे, चलो जोईए छिये के फोर लूप आपेली छे, तेमा आईने जीरो इनिशिलाइस करेलो छे, इनिशिलाइस मींस के आईने जीरो वेल्यू आपेली छे, अवे लूप छे, एक यासूती जशे तो के जासूती लूप छे, ए पांचती वदशे ने आईनी वेल्यू पांच, अथवा तो पांच कत्ता वदशे ने जासूती लूप छे, एटले के फेला आईनी वेल्यू जीरो थशे, अन्य फ्रश्ट एलिमेंट छे ए लेवा, देशे अन्य पच्छे एज रिते प्रिंट वेल्यू करवा, देशे हवे आई प्लस प्लस तश्ये, मिन्सके जीरो हता ए वन थेई चेशे, हवे फरिती कंडििशन चेक करशे, वन चे ए पांच कत्ता लेस्तन चे, नाना छे कंडिश साचे पड़े छे एरीते मने सेकेंड एलिमेंट छे एलेवा देशे औने प्रिंट पन करवा देशे एरीते आई पलस पलस थशे आई मा तू थशे हवे चेक करवा देशे अने फरिति ए छे एमा आई मा तू जो शे मिन्सके आहीं मने third variable छे ए यूजर पासे तिलेवा देशे अने प्रिंट पन करवा देशे ए रीते जारे आई माँ पाँच चरशे एले के पाँच छे ए पाँच कत्ता नाना छे ए कंडिशन खोटी पड़े छे एटला माटे मने छठो एलिमेंट छे ए प्रिंट के रीड करवा देशे नई जiding you can perform the calculation also by using the subscribe for example below will determine the total of 5 element means के मारे एरे ना element छे एनु केलकुलेशन करूँ छे मिन्सके बधाने बधानों सम करो छे टोटल करो छे तो पण हुँ सब्सक्रिप्ट नी मदती करी शक हुए आपड़े पांच एलिमेंट ता ए पांच एलिमेंट नों मारे सम करो छे तो एक में वेरेबल लिदो छे टोटल मिन्सके पांच एलिमेंट छे एना सब्सक्रिप्ट ए ओफ 0 प्लस ए ओफ 1 प्लस ए ओफ 2 प्लस ए ओफ 3 प्लस ए ओफ 4 छे ए एनी वच्चे हुँ प्लस एडिशन ओपरेटर मुकिश अने तेनों बधानों सम छे ए टोटल मां छे इफ सबकोस वी असेंट वेल्यू 5 छे ए 0 न ने आपवला छे 15 छे ए 2 ने आपवला छे 20 छे 20 छे 3 ने आपवला छाने 25 छे ए 4 ने आपवला छे मिन्स के तो तेन इच वेल्यू इस सब्सेस जीवली स्टोर्ड इन्टु एरे एस अंडर इंसाइड मेंब्री मिन्स के ए ओप जीमा फाइव ए आरी ते मेंब्री छे ए कॉंपिटर मां स्टोर थसे डिक्लेरेशन ओप एरे एरे नू डिक्लेरेशन काई रिदे थाई तो के पेल्ला तो डिटाटाइप आउशे एरे नू ने माँशे आपना हैं छोयो अने तेनी साइज इक्जानपल नापनेलो छे हवे हाईट लाम नो एरे ची अने तेनी डिटाटाइप फ्लोट छे अने तेनी साइज टेम चे मिंसके अहीं मने 0 थी लईने size minus 1 मिंसके size 10 छे 10 minus 1 एदले के 9 height of 0 height of 1 height of 2 height of 9 मने array index मल से explain the representation of string using array of तर के रहे होई आपने अगाव नंबर छोई होई string छे एनो मारे array बनावो छे तो कई रीदे था तो के in c program the array of character represent the string और एक लेशे तो के specific कोई एक अक्षर और एक अक्षर छे एनों गुरूप बनावी दो तो ए string बनी जाए छे in string the size indicates your string contents how many maximum character मिंसके अहीं मारे bracket मां में 5 आपेला छे तो किटला character ले शे तो के 5 for example here we have used we have the array of the character name which is known string and here its size is 5 मिंसके मारा array नों ना name छे अने name छे एनने सूके वे तो के अहीं तमने 4 character बन मुके आपेला छे मिंसके अहीं तमारा character छे 4 आपेला छे अने तेनू group थेलो छे अतला माटे string बनी चेशे अने तेनी size केटली छे तो के 5 you can store maximum 4 characters in your string मिंस के string माँ तमे वधारे माँ वधारे 4 character नों यूज करी शगो छो केम के मारी size 5 छे तो तमाई नमबर माँ 5-5 character माँ value नाखी शक्क्यादा पन string माँ यूँ थशे ने केम के string माँ हमेशे श्ट्रिंग माँ last character छे last value यूँ थे यूँ हमेशे null होई छे Suppose we are storing string well in array 9 मिंस के name नामना array माँ well नामनी string store करवी छे तो name of 0 माँ W जशे name of 1 माँ E जशे name of 2 माँ L जशे name of 3 माँ L जशे एले के माने 4 character छे store करवा जशे पॉन छे last character छे हमेशा 0 हशे by default ए0 आभी छे मिंस के तमारे जेटला जेटली string size उज एना कता 1 भधार 8 any size आपानी for example bca नामनी string छे bca तो मारे size छे f4 अभवानी initialization of one dimensional एरे मिंस के 1 d एरे मा तमे value गई रीटे नाठी शक एनू general format छे data टाइप पच्छी एरे नो नाम आने square bracket मा हुशे size equal to करे ने तमारे चेटला variable नाख पवावे तेने कोमा धी चुदा पडवाना हवे एकसांपल हापे लूँ छे के data type integer आपेली छे एरे नो नाम x छे तेनी size 5 अही 10 20 30 40 50 means के तमने आही 5 value assign करे छे एडले के x of 0 मा 10 जशे 1 20 जशे 2 30 3 40 4 40 जशे You can initialize the character array or string by two ways For example हवे तमारे string value नाख वी छे अथ तो character अपपा छे तो 2 रिते आपी शको एक तो specific single code मा आखी string छे एन्य double code मा मूटी शको ज़ारे तम्हे single code यूज करो छो ज़ारे आम्मे श्या तल्ली bracket आऊ शे initialize initialization of array has two drawbacks of limitation अवे तम्हे array चे एन्यो initialization करो छो मिंज एरे तम्हे value आपो छो त्यारे तमने बे limitation छे एले के एन्या बे disadvantage छे बे खामी छे there is no any way to initialize selected array element मिंज के मारे कोई पन selected array element आपफो छे for example आही name of 5 छे name of 2 2 means 0 1 2 मारे L आपो छे तो direct हूँ आपी शकिश ने means के मारे दरेक element छे 1 ने बेल assign करो पर 2 ने पर 3 ने assign करी शकिश there is no any shortcut method to initialize the large number of array element means के जो चे साइज बधारे होई एल्ले के कोई पर large value चे assign करी होई तो एनी मारे कोई पर shortcut method नथी एनने पर तमे आज रिते assign करी शको छो हवे छे initialization of 2D 2 dimensional R means के 2D R को ने के तो के तेने 2 सबस्क्रिप्टेड एरे होई तेने 2D एरे के वाई data एरे name तेनी syntax आप एली छे data एरे name first row size and second column size equal to list of values of first row and list of values of second row अवे तेनो example चोई आपड़े के integer data type छे एर नाम नो एरे छे first row size मिनस के 2 row size आने second two आपेलो छे column size छे list of values मिनस के first आपेलो छे 0,0 हवे चे पेली वेल्यू आपे 00 ए तमारी first row छे आने 1,1 छे तमारी second row छे हवे तमे आने बिजी रीते पर initialize करे शको छो मिनस के 0,0 1,1 2D एरे छे के इस्टोर थर table of values एरे with two subscript is known as two dimensional एरे double subscript एरे मिनस के छे two subscript होई हवे आपने single subscript मा छोता था single subscript मा छोता तो के हमेशा तमने 1 subscript मर्टा था एटले a of 0 a of 1 a of a of 2 2D एरे छे एमा तमने two subscript मर्ड़े छे means के आही तमने 0,0001 means के तमने यह बबबे subscript आपपा मा आवे छे two dimensional एरे can be represent by the matrix in mathematics means matrix चे टेबल टेबल मा तमने चे matrix नो यूज करता था एज तम्मा two dimensional एरे छे matrix elements can be represent by vij where i we can declare the two dimensional array by using following format any syntax आपपल छे data type rnm row size अने column size एटले के पेलू जट्टू छे एट तमारी row size चे बीची छे column size चे 0,0 0,1 अने एज जटे 1,0 अने 1,1 एवु तमने structure मलच multi-dimensional array in multi-dimensional array we have more than two subscript बे subscript करता बे index करता पन वधा रे index होई तमारी multi-dimensional array के वाई हवे एही तमारी data data-type आपी छे index आपेली छे के data-type array नाम अने तमारी index आपेली छे हीर एसा indicates the size of the 8th dimensional for example integer marks नामनो array छे एने में 3 subscript आपेली छे मिसके 2 80 अने 6 हीर marks is the array of 3 dimensional array हीर first subscript indicates the number of division second subscript indicates the number of students and third subscript indicates the number of subject in our case there are two division means के बे division हाशे बे बिभाग हाशे 80 students हाशे अने 6 subject होशे